Good morning. Good morning इसीलिए क्योंकि जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब ये सुबह का समय है। मेरा नाम राहुल राय, Calibers Nova जो इंस्टीट्यूट आपने सुना है उसका एक डायरेक्टर हूँ मैं, ठीक है। मेरी तरफ से, मेरे इंस्टीट्यूट की तरफ से आप सभी लोग, सब लोगों ने जो टेंथ में सफलता हासिल की है, अच्छे मार्क्स लाए हैं, उन सब लोगों को मेरी तरफ से बहुत सारी विशेष शुभकामनाएँ, और जिनके कम मार्क्स आए हैं उनको भी बहुत बहुत शुभकामनाएँ, क्योंकि कोशिश तो आपने भी बहुत की थी, ठीक है। इसमें कोई भी हार मानने वाली बात नहीं है। जैसा कि आप जानते हैं कि एक पेंडेमिक सिचुएशन अभी चल रही है, है ना, कोरोना क्राइसिस चल रहा है। इसने अगर हमसे बहुत सारी चीजें छीनी है तो बहुत सारी नई चीजें भी हमको दी हैं। मैं इधर-उधर की बात आपसे ना करते हुए सीधे मुद्दे की बात पर आता हूं। हम लोग पिछले पंद्रह साल से कॉमर्स इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं। हमने लगातार पंद्रह सालों में कुछ साठ से सत्तर हजार स्टूडेंट पढ़ा चुके हैं, है ना। हमारे पास एक बहुत ही बेहतर एक्सपीरियंस है। मैं यहाँ पर अपनी मार्केटिंग करने के लिए खड़ा नहीं हुआ हूँ, आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए यहाँ पर आया हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों को डायरेक्टली मुद्दे पे आके इलेवेंथ कॉमर्स के बारे में बताता हूँ, और उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ कि कॉमर्स होता क्या है, ठीक है, और कैलिबर क्या है और किस तरीके से हम इसमें वर्कआउट करेंगे, ठीक है। तो देखिए, मैंने एक पूरा वर्क करके रखा है, है ना। देखिए सर, Calibers Nova के दो प्रीमाइसेस हैं, ठीक है। एक हमारा हेड ऑफिस है जो महल में है, और एक हमारा ब्रांच है जो वर्धमान नगर में है, ठीक है। एक हमारा हेड ऑफिस है जो महल में है, और एक हमारा ब्रांच है जो वर्धमान नगर में है, ठीक है। इलेवेंथ कॉमर्स ये वीडियो दोनों लोगों के लिए है, जो स्टेट में है उनके लिए भी और जो CBSE में है उनके लिए भी, स्टेट और CBSE दोनों में। तो सबसे पहले अगर मैं आपको शॉर्टकट में बताऊं, क्योंकि बहुत लोगों को नहीं पता कि कॉमर्स क्या होता है, तो बहुत ही घुमा फिरा के ना जाते हुए मैं आपको सीधा सी भाषा में अगर बता दूं तो कॉमर्स का सीधा रिलेशन होता है बिजनेस से, ठीक है। और जब हमारी क्लास स्टार्ट होगी ना भाई दोस्त, तो मैं आपको बहुत ही अच्छे से समझा पाऊंगा कि कॉमर्स एक्चुअली होता क्या है, ठीक है। इसके दो डिवीजन है, एक स्टेट और एक CBSE. तो सारे के सारे स्टूडेंट जो स्टेट में है और जो CBSE में है, अपने सब्जेक्ट से थोड़ा समझ लीजिए। स्टेट में छह सब्जेक्ट होते हैं। पहला सब्जेक्ट होता है book keeping and accountancy, normally इसको हम कहते हैं अकाउंट्स, सिंपल। एक होता है OCM, that is organisation of commerce and management, organisation of commerce and management, और कई बार इसके बिहाफ में मैथ्स भी लिया जाता है।
थर्ड सब्जेक्ट होता है एसपी सेक्रेटरियल प्रैक्टिस, फोर्थ होता है इकोनॉमिक्स, फिफ्थ होता है इंग्लिश और आखिरी सब्जेक्ट होता है लैंग्वेज, जिसमें आप हिंदी, मराठी, आईटी, संस्कृत इन सारे सब्जेक्ट को एड ऑन कर सकते हैं। एक बार और मैं आपको बता दूं, book keeping and accountancy, OCM, SP, organisation of commerce and management, secretarial practice, economics, language में हिंदी, मराठी, आईटी या संस्कृत। ठीक है, इस तरीके से समझाने के पीछे का रीजन ये है कि मैं हमेशा इस बात का बिलीव करता हूं, I am the believer of that particular thing, कि हर इंसान तीन बार बर्थ करता है, तीन बार उसका जन्म होता है। एक बार जब वो पैदा होता है जब उसके हाथ में कुछ नहीं होता। दूसरा टेंथ के बाद, क्योंकि टेंथ के बाद आप अपनी फील्ड चूज कर रहे होंगे कि मुझे कॉमर्स में जाना है, मुझे साइंस में जाना है, मुझे आर्ट में जाना है, एक्स वाई जेड। तो अगर इसमें थोड़ी सी भी मिस्टेक हो गई तो ये इंटरेस्ट को किल करने जैसा है कि मेरा इंटरेस्ट गिटार बजाने में था और मैं ड्रम बजा रहा हूँ, मेरा इंटरेस्ट साइंस में था और मैं कॉमर्स में हूँ, मेरा इंटरेस्ट कॉमर्स में था और मैं साइंस में हूँ। इसीलिए इसकी प्रॉपर जानकारी आपको देना बहुत जरूरी है, इसलिए मैं पूरी चीज आपके सामने रख रहा हूँ। CBSE में सब्जेक्ट होता है accounts, economics, business study, English और ऑप्शन में मैथ्स आता है। मैथ्स की जगह आईपी, इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, और पीई इसको कहते हैं फिजिकल एजुकेशन, फिजिकल एजुकेशन। तो ये दो डिवीजन है, हम इन दोनों की क्लासेस लेते हैं। कैसे ये मैं आपको बता दूं, फिर हम मेन मुद्दे पे आते हैं। CBSE हम सिर्फ एक्सक्लूसिव वर्धमान नगर सेंटर पे रन करते हैं, CBSE हम सिर्फ वर्धमान नगर सेंटर पे रन करते हैं, लेकिन स्टेट हम महल और वर्धमान नगर दोनों सेंटर पे रन करते हैं, स्टेट वर्धमान नगर और दोनों सेंटर पे रन करते हैं। तो ये आपकी सब्जेक्ट इंफॉर्मेशन है स्टेट बोर्ड के लिए और CBSE बोर्ड के लिए। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि इनकी जो क्लासेस हैं, इनका जो एक्स वाई जेड है वो मैं आपसे शेयर करता हूं। ठीक है, तो थोड़ी सी मेरी बात को बहुत अच्छे से सुनिएगा। पहले मैंने आपको सब्जेक्ट अवेयरनेस करा दिया, कहां कहां पर क्लास होती है वो अवेयरनेस करा दिया। ठीक है, लेकिन चूंकि लॉकडाउन है तो लॉकडाउन में पूरा का पूरा जो सेटअप है लॉकडाउन में वो ऑनलाइन रहेगा। ठीक है, तो मैं एक एक कर कर आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करता हूं। That is a simple informative और INTRODUCTORY VIDEO कि किस तरीके से हम पढ़ेंगे। ठीक है, हम सिंपल तरीके से किस वे में पढ़ेंगे समझ लीजिए। हम आपको लाइव भी पढ़ाएंगे और रिकॉर्डेड भी पढ़ाएंगे। कैसे समझिए, लाइव हम आपको एक particular medium Google Meet, Zoom इस तरीके से पढ़ाएंगे, और अगर वो आपसे मिस हो जाता है तो हमारे पास अपनी खुद की ऐप है Calibers Nova की एप्लीकेशन, उसमें वो वीडियो आप रिकॉर्डेड भी नंबर ऑफ टाइम देख सकते हो जो हमने लाइव आपको पढ़ाया है। ठीक है, वो वीडियो रिकॉर्डेड भी आप नंबर ऑफ टाइम देख सकते हो।
अब हम आगे की बात करते हैं कि इनका बैचेस टाइम क्या होगा। तो ये जो दोनों बैचेस हैं, ये दोनों की दोनों बैचेस हम स्टार्ट कर रहे हैं twenty seventh July twenty seventh July twenty seven July से हम ये दोनों बैचेस स्टार्ट कर रहे हैं, है ना। इन दोनों बैचेस में हम आपको टोटल फोर डेज की डेमो क्लास देंगे, स्टेट में भी और CBSE में भी। जब सारा का सारा मामला ऑफलाइन आ जाएगा तो ऑफलाइन आने के बाद आप चूज कर सकते हैं कि आपको महल में आना है या वर्धमान नगर में आना है, ठीक है, दोनों आप चूज कर सकते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि मैं राहुल सर महल में पढ़ाएँगे, वर्धमान नगर में नहीं मैं हूं, वहां पर मेरी फैकल्टीज आपको पढ़ाएँगी, ठीक है। अब बारी आती है फोर्थ डे का, हम आपको चार दिन का हम आपको डेमो क्लास देंगे, उसके बाद आपको सेलेक्ट करना है कि किस तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। इसका टाइमिंग जो है वो मैं आपको बता दूं कि इसका टाइमिंग क्या रहेगा, ठीक है। फिलहाल दोनों का टाइमिंग सेम रहेगा, जिसकी जानकारी हम आपको दे देंगे, ये यहाँ पे दे पाना थोड़ा पॉसिबल नहीं है। अब जब हम क्लास स्टार्ट करेंगे तो चार दिन में हम सिर्फ ये समझेंगे कि व्हाट इज कॉमर्स, और हम आपको बता पाएँगे कि हम कैसे पढ़ेंगे। इसमें एक इंफॉर्मेशन आती है कि इनकी फीस क्या रहेगी, इनके पेपर पैटर्न कैसे रहेंगे, तो ये सब क्लास स्टार्ट होने के बाद, ठीक है। फीस की इंफॉर्मेशन आपको फोन करके दी जाएगी, ठीक है। आपको किसी भी प्रकार की कोई जानकारी चाहिए, कोई इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग इस नंबर पे फोन कर सकते हैं, इन दो नंबर पे फोन कर सकते हैं। ये दोनों नंबर कैलिबर के बोर्ड लाइन नंबर है, पूरी जानकारी आपको यहाँ दे दी जाएगी। बहुत ही इजी है, nine five nine five double two double five double zero, double seven four one triple eight triple zero, ठीक है। आप इन पे फोन कर कर जानकारी मांग सकते हैं, आपको सारी जानकारी दे दी जाएगी, ठीक है। अब हम सेम जो मैंने आपको बताया एक बार रिवाइज कर देता हूं ताकि आपके लिए थोड़ा सा अवेयरनेस हो जाए। ये स्टेट के सब्जेक्ट हैं, ये CBSE के सब्जेक्ट हैं। CBSE हम सिर्फ एक्सक्लूसिव वर्धमान नगर सेंटर पे रन करते हैं, स्टेट हम महल और वर्धमान नगर दोनों पे रन करते हैं। महल में मैं स्पेसिफिकली आपको पढ़ाऊंगा, वर्धमान नगर में मेरी फैकल्टी पढ़ाएगी। महल और वर्धमान दोनों जगह पर अकाउंट्स नीलेश कक्कड़ सर पढ़ाएँगे, जो कि एक बहुत ही रिनाउंड फैकल्टी है, जिन्होंने लगातार अपना रिजल्ट में पिछले पंद्रह सालों से अकाउंट्स में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड का स्कोर बच्चों को दिलाया है, महल और वर्धमान नगर दोनों, ठीक है। ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई से हम क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, चार दिन का डेमो क्लास रहेगा। इसके बाद हम बात करेंगे कि किस तरीके से आगे बढ़ना है, ठीक है। ये दोनों बोर्ड लाइन नंबर हैं, आप इसमें कभी भी फोन करके पूछ सकते हैं। अब मैं अपने आखिरी मुद्दे पे आता हूं और वो ये है कि वाई कैलिबर। एक सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि सर आपने ये सब तो बता दिया, लेकिन वाई कैलिबर।
ठीक है, कैलिबर ही क्यों ज्वाइन किया जाए? ठीक, चलिए मैं आपको इसके बारे में कुछ जानकारी देता हूँ, सिर्फ मुझे पाँच मिनट का समय दीजिएगा। लास्ट ईयर हमने टोटल मिला के चार सौ अट्ठासी लोगों को पढ़ाया, फोर डबल एट, जिसमें से हमारे पास फोर एट्टी फाइव लोग पास हुए, तीन लोग सिर्फ इसलिए फेल हुए क्योंकि वो क्लास ही नहीं आते थे। ठीक है, लगभग सौ लोगों के ऊपर, सौ लोगों के ऊपर, क्योंकि हमारे पास सभी प्रकार का क्राउड आता है, सौ लोगों के ऊपर अस्सी परसेंट स्कोर हुआ है और बाकी सारे लोगों ने एवरेज मार्क्स लाए हैं। एवरेज मतलब 72, 75, 62, 65, है ना। हमारे यहाँ का लास्ट परसेंटेज, क्योंकि मैं बहुत साफ बात करता हूँ इसलिए आपसे करूंगा, किसी टाइप की कोई फॉल्स मार्केटिंग नहीं, कोई जबरदस्ती का हाइपरबोलिक मार्केटिंग नहीं कि सभी को अच्छे मार्क्स आए। लास्ट पासिंग परसेंटेज 53 है, यानी एकदम डाउन से डाउन लड़का और लड़की भी हमारे यहाँ आकर अच्छे नंबरों से पास होता है। ठीक है, मैं जिस दिन मैं आपको क्लास स्टार्ट करूंगा और जिस दिन आपका डेमो क्लास फिनिश हो जाएगा उस दिन मैं आपके साथ शीट शेयर कर लूंगा कि ये सब्जेक्ट इतने दिन में खत्म होगा, इस तरीके से हमारा एग्जामिनेशन पैटर्न रहेगा एक्स वाई जेड। फिलहाल हमारा पैटर्न बहुत सिंपल है, मंडे टू फ्राइडे हम आपको पढ़ाते हैं, सैटरडे और संडे ऑफ रखते हैं। सैटरडे सिर्फ उन लोगों के लिए जिनको किसी प्रकार का कोई डाउट है। कैलिबर का सिस्टम बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सिस्टमेटिक है कि जिनके बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं उनको और अच्छे मार्क्स लाके देना, जो कमजोर हैं उनको बेहतर मार्क्स की कैटेगरी में लाके खड़ा करना। ठीक है, तो कैलिबर आप इसलिए ज्वाइन करिए क्योंकि यहाँ का रिजल्ट हंड्रेड परसेंट है। सेकंड, क्रिएटिव टीचिंग है हमारे यहाँ पे, क्रिएटिव रट्टाफिकेशन से बच्चों को दूर करते हैं, नई नई इंफॉर्मेशन उनके साथ शेयर करते हैं और बेहतर तरीके से परफॉर्मेंस करते हैं। अब कैसा है कि कैलिबर क्यों, मैं आपको समझा रहा हूं, समझिए। हमारे यहाँ पे ट्रेडिशनल टीचिंग नहीं है, क्या है समझने की कोशिश कीजिए। हम यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे अलग-अलग लोगों के गेस्ट लेक्चर रखवाते हैं जिससे आपको करियर में इन्वेंशन हो। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल, अब अगर हमने किसी दिन एक सीए का गेस्ट लेक्चर लगाया तो आपको पता चल जाएगा कि सीए क्या करता है। किसी दिन हम रेडियो जॉकी का लेक्चर रखवाएंगे, किसी दिन हम बिजनेसमैन का लेक्चर रखवाएंगे। तो हमारा एक यूएसपी ये है कि महीने में दो बार हम डिफरेंट ग्रेट लेक्चर्स रखवाते हैं, गेस्ट लेक्चर रखवाते हैं, जिससे आपको आपके करियर के बारे में नई इंफॉर्मेशन और जानकारी मिले। ये पहली चीज। दूसरी चीज, हमारे सारे नोट्स सिस्टमैटिक, बहुत इजी लैंग्वेज में है ताकि आपको इसका और फायदा हो। और तीसरा, हम एक क्लब चलाते हैं, जो क्लब में आपको जब आप ज्वाइन कर लोगे जिसके बारे में बताऊंगा, जिसका नाम है द, अभी मैं डिस्क्लोज नहीं करूंगा, एक बहुत ही बेहतरीन क्लब है जो सिर्फ एजुकेशन से रिलेटेड है। ठीक है, हमारे पास अपनी खुद की लाइब्रेरी है, है ना, हमारे पास अपनी ई लाइब्रेरी भी है, ठीक है, जिसमें हम आपको लगातार बुक्स देते हैं। यानी आप समझ के चलिए कि आपको इसमें गेस्ट लेक्चर मिलेगा, लाइब्रेरी मिलेगी, आपकी पब्लिक स्पीकिंग मजबूत की जाएगी, जो हम पब्लिक स्पीकिंग का जो कोर्स है स्टेट और CBSE में फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दे रहे हैं, इसका हम कोई चार्ज नहीं ले रहे। यानी जो भी लड़का और लड़की हमारे पास पढ़ेगा उसको पब्लिक स्पीकिंग सिखाया जाएगा, उसके सेल्फ डेवलपमेंट पे काम किया जाएगा, क्योंकि पहले और अभी के ज़माने में जमीन आसमान का फर्क है। पहले सिर्फ पढ़ा जाता था, अब पढ़ने के साथ साथ कैरेक्टर डेवलपमेंट भी एक बात है। मैं पर्सनैलिटी की बात नहीं कर रहा, मैं कैरेक्टर की बात कर रहा हूँ, कैरेक्टर डेवलपमेंट। आगे आने वाले ज़माने में कॉर्पोरेट वर्ल्ड में, बिजनेस की दुनिया में उन लोगों की जरूरत है जिनका कैरेक्टर बेहतर है। तो कैलिबर में अगर आप ज्वाइन करेंगे तो आपको एकेडमिक के साथ साथ, पढ़ाई के साथ साथ फर्दर एक्टिविटी में भी डेवलपमेंट बेहतर मिलेगा। ठीक है, उम्मीद है आप सब लोगों को मेरी बात समझ आई होगी। जाते जाते मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही छोटी सी इंफॉर्मेशन शेयर करता हूं जिससे मुझे लगता है कि आप सब लोगों को बेहतर महसूस होगा। ठीक है, मैं जो बताने वाला हूं इसको बहुत अच्छे से सुनिए। आपसे कभी भी यहाँ पे ये नहीं पूछा जाएगा कि आपके टेंथ और ट्वेल्थ के मार्क्स क्या थे। ठीक है, कभी भी नहीं पूछा जाएगा कि आपके टेंथ के मार्क्स क्या थे, किसी को डिमोरलाइज नहीं किया जाएगा, हर एक को साथ लेके चलना है। आप चार दिन का डेमो क्लास कीजिए, उसके बाद आगे का डिस्कशन कीजिए। मेरा मानना यह है कि मैं सारा का सारा खेल माइंडसेट का है, सारा का सारा खेल माइंडसेट का है। ठीक है, अगर आपने माइंडसेट बना लिया कि मुझे इलेवन ट्वेल्थ में बेस्ट परफॉर्मेंस करना है तो कैलिबर सबसे बेस्ट ऑप्शन है। मैं बहुत ही जल्दी आप लोगों का व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर कुछ एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूंगा, कुछ ट्वेल्थ में जो लोग हमारे पास पढ़ते थे उनके लाइव इंटरव्यू आपके साथ शेयर करूंगा और सारी जानकारी आपको बताऊंगा मैं। ठीक है, मैं आप लोगों को मेरा का पूरा लेक्चर जो भी मैंने अभी रिकॉर्ड किया, ये सारा का सारा बात एक छोटी सी स्टोरी के माध्यम से यहाँ पे कंप्लीट करता हूँ। समझ जाइएगा कि आपको क्या समझा और क्या नहीं समझा। यूएसए में एक बार एक पर्सन था, उस पर्सन को फांसी की सजा हुई। ठीक है, जब उस पर्सन को फांसी की सजा हुई तो वहां के किसी साइंटिस्ट ने कहा कि आप इसको वैसे भी मार ही रहे हो, आप एक काम करो, हम आप इसको हमको दे दो, हम इस पे एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो यूएस की गवर्नमेंट ने बोला ठीक है। उस पर्सन को लाया गया, साइंटिस्ट ने कहा कि हम आपको सांप से कटवाएंगे और देखेंगे कि आपकी डेथ कितनी देर में होती है। तो वो जो आदमी था, वो जो कैदी था, उसके दिमाग में ये चीज बैठ गई कि मुझे सांप के काटने से मरना है। अब उसको ट्रायल के लिए लेके जाने लगे। अब उन्होंने क्या किया, उस बंदे की आंख पे पट्टी बांधी और पट्टी बांधने के बाद दो पिन बहुत जोर से उसके पैर में चुभा दी। तो उसे लगा कि मुझे सांप ने काटा और वो मर गया। अब स्टोरी का समरी सुनिए। स्टोरी की समरी ये है, क्योंकि उसने मान लिया था माइंडसेट में कि सांप मुझे काटेगा और मैं मर जाऊंगा, लेकिन उसको सांप ने नहीं काटा, दो पिन चुभाई गई। यानी उसके माइंड ने नेगेटिवली एक जहर बनाना स्टार्ट किया और अपने जहर से मर।
पूरे के पूरे मार्केट में एजुकेशन टेररिज्म चालू है। एजुकेशन टेररिज्म ये मेरा इन्वेंटेड वर्ड है, इसको कहते हैं पढ़ाई का आतंकवाद, मानसिक आतंकवाद। आप सबको पूरी तरीके से डरा के रखा है कि ये नहीं करोगे तो वो नहीं होगा, वो नहीं करोगे तो ये नहीं होगा, ऐसा वैसा, और उसके चलते कहीं ना कहीं आप लोग नेगेटिव भी हैं। जो लोग से कनेक्ट कर पा रहे हैं प्लीज मेरे नंबर पे रिप्लाई कीजिएगा। व्हाट्सएप पे ये लास्ट वाला मेरा नंबर है, इस पे व्हाट्सएप पे रिप्लाई कीजिएगा कि सर आपने करेक्ट कहा। तो हमारा काम आप लोगों को इस तरीके से डेवलप करना है कि आपका माइंडसेट मजबूत बन जाए, आप पॉजिटिवली आ जाओ, यही कैलिबर का पर्पस है। और ये बात मैं इसके लिए आपको नहीं बोल रहा कि मेरे पास बहुत एडमिशन आए, आप लोगों के साथ की वजह से मेरे पास ऑलरेडी साल भर में पचास, पाँच से छह हजार एडमिशन होते हैं। ट्वेल्थ के नहीं, हाँ, सारा जो हम लोग जो भी पढ़ाते हैं, eleven twelve, B Com, B B A, B C C A, C A, C S, ये सब कुछ, ठीक है। तो कैलिबर का पर्पस सिर्फ ये है, पैसा तो सबको कमाना है यार, कैलिबर का पर्पस ये है कि आपको पॉजिटिव डेवलप करे, इस तरीके की स्टोरीज, इस तरीके के, अ, थॉट्स, केस स्टडीज। कैलिबर आपको किस तरीके से पढ़ाएगा, हम आपको केस स्टडी फॉर्मेट में पढ़ाएंगे, गेस्ट लेक्चर पढ़ाएंगे, पॉजिटिव थॉट, आपके कैरेक्टर डेवलपमेंट, और ये सब स्टेट और CBSE की जो फीस है उसके अकॉर्डिंगली। उम्मीद है आपको मेरी बात समझ आई होगी। अगर किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो इन दोनों नंबर पे फ़ोन कर कर पूछ सकते हैं और आप कभी भी काउंसलिंग के लिए भी आ सकते हैं। हमारा office morning nine to evening nine open है, प्लीज़ अपने पेरेंट्स को लेकर आइए, आपको बहुत बेहतर सारी जानकारी दी जाएगी। ठीक है, फीस कैसी होगी, एक्स वाई जेड, ये सब हम लोग आपको 27 तारीख को बता पाएंगे या डेमो के बाद बता पाएंगे। ठीक है, और सबसे बहुत इंपॉर्टेंट चीज, जो लोग सीए के बारे में फोकस करना चाहते हैं तो हमारे पास उसका भी एक कोर्स है इलेवन ट्वेल्थ प्लस सीए, उसका भी अपना एक कॉम्बो कोर्स है, तो वो मैं सिर्फ उनको बताऊंगा जो इस पर्टिकुलर फील्ड में इंटरेस्ट, इंटरेस्टेड है। ठीक है, हम लोग नेक्स्ट संडे को एक सेमिनार कर रहे हैं, जिस सेमिनार में हम आपको ये बताएंगे कि how to deal in commerce, commerce में कैसे डील करना, and what is commerce, commerce होता क्या है, that is totally free of cost. ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये लाइव वेबिनार है यूट्यूब पर, लिंक आपको इसकी दे दी जाएगी। इन कमिंग संडे आप सारे लोग जुड़ सकते हैं और जितने भी लोगों को जोड़ना चाहें उनको भी जोड़ सकते हैं। उम्मीद है आपको समझा होगा। Thank you so much. Happy Diwali. Happy Diwali बोलना मेरी स्टाइल है, क्योंकि मेरा मानना है कि इंसान को 365 दिन, सातों दिन जीवन के हर एक समय में खुश होना चाहिए और दिवाली से बड़ा त्यौहार कोई होता नहीं है खुश होने का। Thank you so much. Happy Diwali. That's it. एक लास्ट इंफॉर्मेशन, और वो ये कि जब तक पेंडेमिक सिचुएशन है तब तक हम ऑनलाइन पढ़ेंगे, जब तक ये लॉकडाउन ओपन नहीं हो जाता तब तक हम लोग ऑनलाइन पढ़ेंगे, और जैसे ही पेंडेमिक सिचुएशन फिनिश हो जाएगा हम लोग शिफ्ट हो जाएंगे ऑफलाइन में, फिर आप लोग क्लासेस में आकर पढ़ सकते हैं। तो जब तक पेंडेमिक है तब तक ऑनलाइन एंड फिर ऑफलाइन। और आखिरी एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, कि जब ऑफलाइन स्टार्ट होगा तो हमने जितना भी ऑनलाइन पढ़ाया उसको पूरा रिकॉल और रिवाइज करेंगे। और अगर किसी स्टूडेंट को सिर्फ हमारा ऑनलाइन कोर्स लगाना है, क्योंकि अब आप ऑल ओवर नागपुर में भी ऑनलाइन कोर्स लगा सकते हैं, तो अगर आपको सिर्फ ऑनलाइन कोर्स लगाना है तो उसकी फैसिलिटी भी हमारे पास है। ठीक है, तो मैंने जो कहा मैं फिर रिपीट कर देता हूं कि हम जब तक पेंडेमिक है तब तक ऑनलाइन पढ़ेंगे, फिर ऑफलाइन में शिफ्ट हो जाएंगे। और अगर किसी को स्पेसिफिकली ऑनलाइन लगाना है तो उसकी फैसिलिटी भी हमारे पास है। ठीक है, यहाँ पर सारी इंफॉर्मेशन खत्म होती है। ये सारे बोर्ड लाइन नंबर है, आप बात कर सकते हैं। इतना मेरी तरफ से इनफ है। Thank you so much, happy Diwali, have a great day ahead, thank you.